ऑक्टोपस और हमारे बीच क्या समानता है? आखिरकार उनके पास फेफड़े, स्पाइन या ऐसी संज्ञा तक नहीं है जिस पर हम सहमत हो सकें। लेकिन उनके पास पहेलियों को सुलझाने, अवलोकन के माध्यम से सीखने और यहाँ तक कि उपकरणों का उपयोग करने की क्षमता है, ठीक वैसे ही जैसे कुछ अन्य जानवरों को हम जानते हैं। और जो चीज़ ऑक्टोपस की बुद्धिमत्ता को इतना अद्भुत बनाती है, वो ये है कि ये हमारी जैविक संरचना से बिल्कुल अलग होती है। ऑक्टोपस की लगभग 200 प्रजातियाँ मोलस्क हैं, जो सेफलोपोडा जाति से संबंधित है, जिसका ग्रीक अर्थ सिर पैर है। इन सिरों में काफ़ी बड़ा मस्तिष्क होता है और मस्तिष्क और शरीर का अनुपात अन्य बुद्धिमान जंतुओं के समान तथा कुत्ते के जितने न्यूरॉनों वाला एक जटिल तंत्रिका तंत्र होता है। लेकिन मस्तिष्क में केंद्रित होने की बजाय ये 500 मिलियन न्यूरॉन तीन मूल संरचनाओं में संयोजित इंटरकनेक्टेड गैंग्लिया के जाल में फैले होते हैं। केंद्रीय मस्तिष्क में केवल 10 प्रतिशत न्यूरॉन्स होते हैं, जबकि दो विशाल ऑप्टिक लोब में लगभग 30 प्रतिशत होते हैं। अन्य 60 प्रतिशत टेंटिकल्स में होते हैं, जो मनुष्यों के लिए हमारी भुजाओं की तरह होंगी, जिनके अपने दिमाग होंगे। हमारे जैसे कशेरुकियों के पास हमारे शरीर को सहारा देने के लिए एक कठोर कंकाल होता है, जिसमें जोड़ होते हैं जो हमें चलने देते हैं। लेकिन सभी तरह की आवाजाही संभव नहीं है। उदाहरण के लिए आप अपने घुटने को पीछे की ओर मोड़ नहीं सकते या अपनी बाह को बीच में नहीं मोड़ सकते। दूसरी ओर सेफलोपॉड में हड्डियाँ नहीं होती, जिसके कारण वे अपने अंगों को किसी भी बिंदु पर और किसी भी दिशा में मोड़ सकते हैं। इसलिए वे अपने टेंटिकल्स को कोई भी रूप दे सकते हैं और कैसे भी मोड़ सकते हैं, जो कि हमारे लिए संभव है। सेब को पकड़ने और उसे खाने के सरल कार्य पर विचार करें। मानव मस्तिष्क में हमारे शरीर का न्यूरोलॉजिकल मैप होता है। जब आप सेब को देखते हैं तो आपके मस्तिष्क का मोटर सेंसर उपयुक्त पेशियों को सक्रिय करता है, ताकि आप अपनी बाह बढ़ाएँ, उसे हाथ से पकड़ें, अपनी कोहनी को मोड़ें और उसे अपने मुँह तक लाएँ। ऑक्टोपस के लिए यह प्रक्रिया काफ़ी अलग है। बॉडी मैप के बजाय सेफलोपॉड मस्तिष्क में बिहेवियरल लाइब्रेरी होती है। इसलिए भोजन दिखने पर ऑक्टोपस का मस्तिष्क शरीर के किसी भाग को सक्रिय नहीं करता, बल्कि पकड़ने के लिए एक स्वाभाविक प्रक्रिया की जाती है। जैसे ही सिग्नल नेटवर्क के माध्यम से गुजरता है, हाथ के न्यूरॉन संदेश को पकड़ लेते हैं और गतिविधि को नियंत्रित करने के लिए कार्रवाई में कूद पड़ते हैं। जैसे ही हाथ भोजन को छूता है, मांसपेशी सक्रियण तरंग बाहां से होते हुए उसके आधार तक जाती है, जबकि हाथ आधार से सिरे तक दूसरी तरंग भेजता है। भोजन और बाह के आधार के बीच में सिग्नल मिलते हैं।
जिससे उसे उस स्थान पर झुकने का पता चलता है। इसका मतलब यह है कि ऑक्टोपस की आठ भुजाओं में से प्रत्येक अनिवार्य रूप से अपने बारे में सोच सकती है। नई स्थिति या समस्या का सामना करते समय वो इसे अद्भुत लचीलापन और रचनात्मक देता है, चाहे वो भोजन तक पहुँचने के लिए बोतल खोलना हो, भूल भुलैया से भागना हो, नए वातावरण में घूमना हो, दृश्य में घुलने मिलने के लिए अपनी त्वचा की बनावट और रंग बदलना हो, या यहाँ तक कि दुश्मनों को डराने के लिए अन्य प्राणियों की नकल भी करना। संभव है कि सेफलोपॉड के जटिल मस्तिष्क हमारे कशेरुकी संबंधियों से काफ़ी पहले विकसित हो गए थे, और ऑक्टोपस की बुद्धिमत्ता केवल उनके लिए ही उपयोगी नहीं है। उनके एकदम अलग तंत्रिका तंत्र और अपने आप सोचने वाले अंगों ने नर्म चीज़ों से बने लचीले रोबोट विकसित करने वाले नए शोध को प्रेरित किया है। और इतने विविधतापूर्ण उद्भवी मार्ग के ज़रिए उत्पन्न बुद्धिमत्ता का अध्ययन बुद्धिमत्ता और संज्ञान को बेहतर समझने में हमारी मदद कर सकता है। किसे पता है कि बुद्धिमान जीवन के अन्य कौन से प्रकार संभव हैं? या वे आसपास की दुनिया को कैसे प्रोसेस करते हैं? अधिक अविश्वसनीय पशु प्रवृत्ति के लिए इस वीडियो में जानें कि कुत्ते अपनी नाक से कैसे देख लेते हैं, या इस वीडियो में मधुमक्खियों के गणित से प्यार की खोज करें।